ctet july 2024 EVS class 1।
देखिएगा एक बार। तो अगर हम देखें कथन ए और आर को ध्यान से पढ़ना है और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देना है। ए क्या है भाई? Silk worm can find his female worm from many kilometres away by her smell. रेशम का जो कीड़ा होता है, सिल्क वॉर्म जिसको हम कह रहे हैं, अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है। ये कहानी जब हम एनसीईआरटी पढ़ते थे तो मैंने आपको बहुत बार बताई है। वो जो सन्नी देओल की कोई मूवी थी ना, अभी मैं आजकल रील्स का जमाना है तो मैं रील भी देख रही थी, कोई तो मेरे सामने आ रहा था, है ना, कि तुम दुनिया में चाहे जहां भी रहो तुम्हें तुम्हारी खुशबू से पहचान लूंगा, तुझे तेरी खुशबू से पहचान लूंगा, समथिंग लाइक दैट, है ना। तो वो वैसी सी ही बात है सिल्क वॉर्म की कि जो सिल्क वॉर्म होता है, रेशम का कीड़ा, वो अपनी फीमेल वॉर्म को या अपनी पार्टनर को उसकी स्मेल से कई किलोमीटर से पहचान लेता है, है ना। स्ट्रॉन्ग परफ्यूम है, ठीक है जी। तो <laughs> कहीं से तो लेके आए हैं, यूएई से कोई स्ट्रॉन्ग सा परफ्यूम लेकर के आए हैं, है ना। रेशम के कीड़े के पास एक, अब ये परफ्यूम नहीं होता है, अभी पता लगेगा क्या चक्कर है। तो रेशम का कीड़ा अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है। ये बात एकदम सत्य घटना पे ही आधारित है, यानी ट्रू है। बात सही है ना? हाँ, अजय फिल्म है, चलिए सब पता है आपको। देखिए फॉग है, कोई कह रहा है, चलो आ जाओ इधर। फिर आते हैं, इसका रीजन क्या दिया है? Some female insects release pheromones which can be recognised by their males by smell. यानी कुछ मादा कीड़े जो होते हैं वो फेरोमोन्स या फेरीमोन्स हिंदी में कहें तो छोड़ते हैं, जिसके गंध को नर कीड़े पहचान लेते हैं। यानी फेरोमोन्स क्या है? ये फेरोमोन्स या फेरीमोन्स एक तरह का हार्मोन है, एक तरह का केमिकल सिक्रेशन कह लीजिए आप, जो रिलीज होता है, जिसके माध्यम से जो मेल वॉर्म है, जो सिल्क वॉर्म है, उसकी वजह से उसकी गंध से पहचान लेता है कि किधर हैं आप, आपको ढूंढते हुए वो आ जाएगा। ठीक, तो ये एक बेसिक सी बात हो गई। तो ये है, ये बात एकदम सही है। और इवन मेल्स और फीमेल्स में भी कई सारी प्रजातियों में ऐसा पाया जाता है कि एक पर्टिकुलर हार्मोन या एक गंध की वजह से जो मेल और फीमेल पार्टनर्स हैं वो एक दूसरे को पहचान पाते हैं। चलिए फिर दोनों बातें ठीक है, A is correct but R is incorrect. नहीं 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 भाई, दोनों सही हैं, both A and R are correct and R explains A. भाई जो आर है ये अब एक ही सब्जेक्ट में नहीं, सारे सब्जेक्ट में इस तरह के क्वेश्चन आते हैं कथन और कारण के। तो कथन भी सही है कि जो सिल्क वॉर्म है वो खुशबू से, गंध से अपनी फीमेल की, मादा वॉर्म की, रेशम के कीड़े की पहचान लेता है दूर से कई किलोमीटर से। और इसका जो रीजन है वो ये है कि फेरोमोन्स होता है फीमेल वॉर्म में, जिसकी वजह से, उस गंध की वजह से मेल वॉर्म उस तक पहुंच पाता है, है ना। वो आ, क्या नाम है, आ, सन्नी देओल वाली जो बात है, है ना, वो एकदम सही है इनके केस में। क्वेश्चन नंबर टू है, which of the following best reflects child centred strategies in teaching EVS at primary level? यानी निम्नलिखित में से कौन बाल केंद्रित रणनीतियों को सबसे अच्छा दर्शाता है? यानी चाइल्ड सेंटर्ड मेथड्स कौन से हैं जहां पे बच्चा जो है सेंटर में है। निम्नलिखित में से कौन सा बाल केंद्रित रणनीतियों को सबसे अच्छा दर्शाता है? देखो तीन ऑप्शन सही नहीं हो सकते, सिंपल बात है भाई, हमें ऑप्शन के हिसाब से जवाब देना है। ऑप्शन क्या है? ऑप्शन दिन को रात कहे तो हम तुम दिन तुम दिन को अगर रात कहो रात कहेंगे। कौन? ऑप्शन, ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है। हम अपनी मर्जी से तो यहाँ एक पांचवा आंसर नहीं बना सकते कि ये फिफ्थ ऑप्शन है और हम अपनी मर्जी से ए बी सी डी लिख दें यहाँ पे, है ना, वो तो पॉसिबिलिटी है नहीं। इन्हीं चार में से कोई जवाब होगा, ठीक। तो अगर हम देखें दो ही ऑप्शन हम चूज कर सकते हैं, तो लेक्चर मेथड को हटा देंगे क्योंकि लेक्चर मेथड प्राइमरी लेवल पे फर्स्ट टू फिफ्थ लेवल पे जो ये लेक्चर मेथड है, जैसे मैं अभी डिस्कशन करके बहुत सारी बात कर रही हूँ, या लेक्चर मतलब वन वे हो जाता है एकदम, चॉक एंड टॉक मेथड कहते हैं, सबसे पुरानी विधि है। व्याख्यान विधि बहुत बोरिंग हो जाती है और बड़ी क्लासेस के लिए ज्यादा लोगों को एक साथ बिठा करके समझाने के लिए ठीक रहती है, जबकि प्राइमरी लेवल पे वन रेशो फोर्टी होना चाहिए मैक्स टू मैक्स, ठीक है ना। तो यहाँ पे लेक्चर मेथड को हम अच्छा नहीं मानते क्योंकि इसमें बच्चा एक्टिव नहीं रहता, टीचर सेंटर्ड विधि है ये, चाइल्ड सेंटर्ड है ही नहीं। डिमॉन्स्ट्रेशन हुआ, डिस्कशन हुआ, सर्वे हुआ, इन सब में फिर भी बच्चा एक्टिव रहता है, हालांकि डिमॉन्स्ट्रेशन में भी टीचर ज्यादा एक्टिव है, ठीक है ना। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो डिमॉन्स्ट्रेशन के, देखो डिस्कशन तो पक्की बात है, बच्चों को चर्चा में तो शामिल करो। इवन आप खाने का टॉपिक पढ़ा रहे हो तो बच्चे से पूछो आपके घर में क्या खाना बना था, अच्छा आज टिफिन में क्या लाए हो, अच्छा छुट्टियों में घूमने कहाँ गए थे, तो चर्चा होगी, ठीक। सर्वे या फिर डिमॉन्स्ट्रेशन। अब ए तो पक्का है कि ए तो होगा ही होगा, तो ए कहाँ कहाँ है? ए ऑप्शन में है सेकंड और थर्ड में। तो ये तरीका होता है ऑप्शन को एलिमिनेट करने का। जहां ए है ही नहीं ऑप्शन में उसको हटा लिया, क्योंकि ए तो निश्चित है, बाकी किसी का हमें पता नहीं, बट ए तो सौ प्रतिशत आएगा और सी आएगा नहीं, तो जहां जहां सी है उसको हटा दिया, फर्स्ट और फोर्थ में सी था। अब बचता क्या है, अब हमें चूज करना पड़ेगा, ए के साथ डी है और ए के साथ बी है, ठीक। तो ए के साथ बी या फिर ए के साथ डी। अगर हम बात करते हैं डिमॉन्स्ट्रेशन या प्रदर्शन विधि की, तो जब हम डिमॉन्स्ट्रेशन या प्रदर्शन विधि की बात करेंगे तो हमें एक चीज यहाँ पे समझनी पड़ेगी कि एक तो ये साइंस के क्वेश्चंस को या साइंस के टॉपिक्स को समझाने में ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है डिमॉन्स्ट्रेशन विधि, और इसमें बच्चा कंपैरेटिवली कम एक्टिव है जितना कि वो सर्वे में या डिस्कशन में एक्टिव है। ये टीचर सेंटर्ड मेथड की तरफ चला जाता है, पूरी तरह से चाइल्ड सेंटर्ड नहीं कहते इसको। और दूसरा साइंस जैसे सब्जेक्ट्स जो प्राइमरी में उतने प्रिवेलेंट नहीं होते उनके लिए ज्यादा प्रयोग में लाया जाता है। तो सर्वे में यह है कि बच्चा चार लोगों से सवाल पूछेगा, घर पे जाके पूछेगा अच्छा दादी आपके समय पे क्या चलता था, कौन से सिक्के चलते थे। तो ए और डी जो है वो यहाँ पे ज्यादा बेहतर ऑप्शन हमें नजर आ रहे हैं। हालांकि आप में से 44% लोग जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जो है आंसर आपका थर्ड होना चाहिए, बट ऐसा नहीं है क्योंकि ए और बी नहीं हो सकते सही। तो यहाँ पे हम डिस्कशन और सर्वे के साथ जा रहे हैं कि आप बच्चे को चार सवाल पूछ रहे हैं वो भी तो सर्वे ही है ना, ठीक है ना। ये ऑफिशियल आंसर भी यही है आपका। You wish that students learn by peer learning strategies. Peer learning समझते हैं आप, यानी एक दूसरे के साथ छात्र सहपाठी शिक्षण, यानी हिमांशी की दोस्त है पूजा, पूजा पूजा या मान लेते हैं कोई और नाम बता दो यार, प्रतिष्ठा, है ना। तो हम तीन दोस्त हैं, हम आपस में सीखते हैं एक दूसरे से। वो मुझे एक चैप्टर पढ़ा देती है, मैं उससे एक चैप्टर पढ़ लेती हूँ, और मैं उसको दो चैप्टर पढ़ा देती हूँ, इस तरह से चलता रहता है, ठीक। तो ये है पीयर लर्निंग, ठीक है। Which strategy will you adopt to form groups, आपको ग्रुप बनाना है तो कौन सी स्ट्रेटेजी बनाएंगे समूह में सिखाने के लिए, ग्रुप में सिखाने के लिए कौन सी स्ट्रेटेजी बेहतर होगी। तो पहला ऑप्शन है make a heterogeneous group based on participation and cooperation, यानी भागीदारी और सहयोग के आधार पर कि बच्चे इन्वॉल्व भी हों, पार्टिसिपेट भी करें उस ग्रुप में और सहयोग करें, यानी इन्वॉल्व भी हों और कोऑपरेट भी करें, हेल्प भी करें एक दूसरे की। और कैसा ग्रुप होना चाहिए, हेट्रोजेनस। ये बात मैंने आपको बहुत बार बताई है पेडागॉजी में या ओवरऑल सीडीपी में भी कि कैसा आपको समूह बनाना है, विषम समूह। जब भी समूह बनाने की जरूरत पड़े, ग्रुपिंग की जरूरत पड़े, तो दो प्रकार के ग्रुप होते हैं, एक होता है होमोजीनियस और दूसरा होता है हेट्रोजीनियस। तो जब भी ग्रुपिंग की बात हो रही है या ग्रुप्स बनाने की बात हो रही है तो सिंपल बात है कि आपको होमोजीनियस नहीं, यानी समान क्षमताओं का ग्रुप नहीं, होमो का मतलब ही होता है सेम, है ना, हम कहते हैं होमोसेक्सुअलिटी यानी सेम सेक्स में इंटरेस्ट या इंक्लिनेशन, लेकिन होमो का यहाँ पे जो है ग्रुप हमें होमो जीनियस नहीं बनाना है जिसमें सारे सेम क्षमताओं के बच्चे हों, यानी मेरा मैथ्स अच्छा है तो बाकी सबका भी मैथ्स में अच्छे नंबर आते हैं, तो भाई अगर मुझे एसएसटी सीखनी होगी तो मैं किससे सीखूं। होमोजीनियस मतलब सब एक ही क्षमता के बच्चे हैं, जबकि हमको अलग अलग क्षमता के बच्चे चाहिए कि अगर मेरा मैथ्स खराब है तो वो मुझे मैथ्स सिखा दे मेरा दोस्त या मेरी फ्रेंड जो है, और मैं उसको विषम समूह में क्या होगा, अलग अलग क्षमता के बच्चे होंगे, कोई स्पोर्ट्स में भी अच्छा हो सकता है, कोई मैथ्स में अच्छा होगा, कोई साइंस में अच्छा होगा, तो सब एक दूसरे से सीख पाएंगे। जबकि सेम एबिलिटी वाले ग्रुप में डिफरेंट एबिलिटी ग्रुपिंग हो जाएगी ये कि डिफरेंट डिफरेंट बच्चे हैं, तो ये एकदम राइट चॉइस है यहाँ पे। बट अगर मैं बात करूं किसकी, ये जो आपका सेम एबिलिटी वाले ग्रुप्स को नहीं बनाना है, हेट्रोजेनस या मिक्स्ड एबिलिटी ग्रुपिंग करनी है। सेम एबिलिटी ग्रुपिंग नहीं, मिक्स्ड एबिलिटी, यानी मिक्स्ड एबिलिटी के बच्चे हों, अलग अलग क्षमताओं के बच्चे हों, है ना, सेम एबिलिटी के नहीं। अगर सब सेम एबिलिटी के बच्चे होंगे तो कुछ नया सीख नहीं पाएंगे एक दूसरे से, तो ग्रुप्स हमेशा हेट्रोजेनस बनाने हैं, मिक्स्ड एबिलिटी ग्रुपिंग करनी है, ये बात सही है। फिर भी बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। Form a group of five students of same gender and socio economic background, ये सेम एबिलिटी ग्रुपिंग हो गई कि जिनकी इनकम सेम है उनको एक साथ डाल दीजिए, जो बच्चे जो है सेम जेंडर के हैं, लड़कियां हैं तो लड़कियां लड़कियों का ग्रुप, लड़के हैं तो लड़कों का ग्रुप, लड़कियां हैं तो सिटिंग अरेंजमेंट भी इवन हमारा ऐसे होता है कि लड़के हैं तो एक साइड, लड़कियां हैं तो एक साइड, जो कि एकदम खराब तरीका है, है ना। और make a roll number wise groups of four five students, तो इसमें भी कोई बहुत ज्यादा हमें कैसे पता चलेगा कि वो मिक्स्ड एबिलिटी वाले बच्चे हैं कि नहीं है। Make a homogeneous group of students according to their scores of examination, के 90% वाले बच्चों को ए सेक्शन में डाल दिया, बाकी को इसमें डाल दिया, डी में डाल दिया, तो ये होमोजीनियस ग्रुपिंग है, एकदम सही तरीका नहीं है, ठीक। तो ये फर्स्ट ऑप्शन ही यहाँ सही तरीका है, हेट्रोजेनस ग्रुपिंग, सिंपल बात, नो बकवास। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, Pochampally Pochampally is famous district for its beautifully designed bright colored saris and for the special kind of weave which is also called Pochampally, it is a part of. Pochampally खूबसूरत डिजाइन की चमकदार रंगों की साड़ियों और विशेष प्रकार की बुनाई, जिसे भी पोचमपल्ली ही कहते हैं, इस बुनाई को भी के लिए विख्यात है, जिला, जिला है। यह निम्नलिखित में से किसका भाग है? जो पोचमपल्ली जगह है वो कहाँ है, फटाफट से बताना है। महाराष्ट्र में है, तेलंगाना में है, तमिलनाडु में है या कर्नाटका में है? और अगर मैं यहाँ कर्नाटका हटा के आंध्र प्रदेश लिख दूं तब आप क्या चूज करेंगे ये बता दीजिए, क्योंकि अगर हम देखें पोचमपल्ली कहाँ है तो पोचमपल्ली तेलंगाना के एक डिस्ट्रिक्ट में एक टाउन है, अगर मैं कहूँ तो उस डिस्ट्रिक्ट का नाम मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, उसमें पोचमपल्ली, पोचमपल्ली जो है, है और पोचमपल्ली की साड़ियाँ बहुत फेमस हैं, या वहाँ का वीविंग टाउन बोल देते हैं इसको, कि यहाँ पे बुनाई कढ़ाई बहुत होती है और अलग अलग धागों से सिल्क वगैरह बहुत सारी चीज़ों का यूज़ हुआ जाता है। जो यहाँ की फेमस कढ़ाई है वो इक्कत कहते हैं आई थिंक उसको, या इक्कत कहते हैं। तो ये भी एक एक्स्ट्रा बात हो गई। पहले आंध्र प्रदेश में आता था, लेकिन जो अपडेटेड एनसीईआरटीज हैं उनमें शायद आज से अगर आप चले जाएंगे पाँच छः साल पहले जो मेरे सेशंस होंगे तो उस टाइम पे आपको ये एनसीईआरटी में भी आंध्रा ही लिखा हुआ मिलेगा। बट आज के समय अगर आप देख-, देखेंगे या आज से जो ज़्यादा पुरानी वीडियोस नहीं है let's learn पे ही वो देखेंगे तो उसमें आपको तेलंगाना मिल जाएगा। इसमें क्या है, आपको दो स्टेटमेंट्स को ठीक से पढ़ना है, एक है स्टेटमेंट वन और एक है स्टेटमेंट टू। तो अगर आपने इनफ प्रैक्टिस नहीं की होगी पेपर में समय नष्ट होगा पेपर को पढ़ने में, क्योंकि लंबा पेपर बना रहे हैं, यानी लेंदी पेपर बना रहे हैं, टाइम टेकिंग है, टाइम कंज्यूमिंग है। कथन एक और कथन दो। कथन एक कहता है EVS syllabus is divided into six themes, यानी छह थीम में बांटा हुआ है, बात तो सही है। वाटर है, relationships, food, transport, shelter and how things work. Transport नाम का कोई भी टॉपिक नहीं है, रिलेशनशिप भी अपने आप में अलग नहीं है, ये सब टॉपिक कह लीजिए आप एक तरह से फैमिली एंड फ्रेंड्स है, ठीक है ना, तो ये भी नहीं होगा। तो सिक्स थीम्स में बांटा हुआ है, बात ठीक है, लेकिन ये सिक्स थीम्स के नाम सही नहीं है, है ना, तो ये फॉल्स हो गया क्योंकि ट्रांसपोर्ट अलग से नहीं है। ये मैंने आपको अच्छे से याद कराया हुआ है। फैमिली एंड फ्रेंड्स, फूड, सबसे पहले हम फूड से शुरू करते हैं। फूड, फैमिली या family and friends, water, shelter, travel, things we make and do. ठीक, the themes of EVS are close to children's life, बच्चों के जीवन से जुड़ी हुई है, ये बात एकदम सत्य है, सत्य घटना पर आधारित है, लेकिन ये कहना गलत होगा कि ये सिक्स थीम्स हैं, इनमें से दो थीम तो बिल्कुल ही गलत हैं। तो स्टेटमेंट वन जो है वो फॉल्स है और सेकंड जो है वो ट्रू है, तो second option is the right answer. Third क्यों कह रहे हो भाई, both statement one and two are, दोनों कथन कैसे सही है? ईवीएस के जो छह थीम हैं उसमें वाटर है, आपसी संबंध नहीं है, फैमिली है, परिवार है, आपसी संबंध उसके अंदर सब थीम में आता है। भोजन है, हाँ भोजन है, यातायात, ट्रांसपोर्ट, चलो ट्रैवल को हम फिर भी मान लेंगे लेकिन वो ट्रांसपोर्ट नहीं है, ठीक है, फिर भी हमने मान लिया। आवास एवं वस्तुएं कैसे कार्य करती हैं, यानी शेल्टर भी है चलो, and how things work, how things work नहीं है, things we make and do है, तो इसमें दो तो गलत ही दी हुई है बिल्कुल, अगर हम ट्रांसपोर्ट को मान भी लें जो कि ट्रैवल के नाम से है, ठीक है ना, ट्रांसपोर्ट के नाम से नहीं है, ठीक, ट्रैवल अलग चीज हो गई यहाँ पे, तो ये गड़बड़ हो जाएगा। फर्स्ट स्टेटमेंट सही नहीं है, इसलिए statement one is right but two is not right at all.